बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं Indian Polity की वीडियो श्रृंखला में। सबसे पहले साथियों, भारतीय संविधान से संबंधित अगर आपके सिलेबस में भारत का संविधान यानी Indian Polity है तो ये वीडियो श्रृंखला आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगी। इसमें साथियों आज हम 1833 के चार्टर एक्ट के बारे में जानकारी लेंगे। अब साथियों इससे पहले मैंने Indian Polity से संबंधित जो वीडियो श्रृंखला प्रारंभ की है, इससे संबंधित काफ़ी सारे वीडियो अपलोड किए जा चुके हैं। ये आज का जो टॉपिक है, इससे पहले साथियों आशा करता हूं मैं कि आपने आज का जो वीडियो है इससे पहले के जो वीडियो है पूरे देख लिए होंगे। अगर नहीं देखे तो साथियों उनको ज़रूर देख लीजिए। और जिसको भी अब तक इसका पीडीएफ रिवीजन के लिए नहीं मिला है वो भी ज़रूर डाउनलोड कर ले पीडीएफ को और रिवीजन करते रहिए, क्योंकि जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे अच्छे से तो आप किसी भी एग्ज़ाम में सफल नहीं हो सकते। इसलिए साथियों एग्ज़ाम में सफलता प्राप्त करने के लिए आपका रिवीजन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अब साथियों अगर इनमें से किसी भी प्रकार की पुस्तक जो किसी भी सब्जेक्ट की जो भी आपको चाहिए, इनका रिव्यू किया गया हमारे चैनल पर और उनको आप देख करके बता सकते हो कि इनमें से कौन सी पुस्तक का आपको पीडीएफ चाहिए। तो अब साथियों आज का जो ये हमारा टॉपिक है Indian Polity की अगली जो श्रृंखला हमने जो प्रारंभ की है इसको हम पढ़ेंगे और इनमें से जितने आप यहाँ पर देख पा रहे हो इन सब को मैंने अच्छे से कवर करवाया है। तो आशा करता हूँ साथियों इससे पहले के प्रत्येक वीडियो, चाहे वो किसी भी प्रकार से, चाहे वो ऐतिहासिक पृष्ठभूमि हो संविधान की या फिर साथियों पिट्स इंडिया एक्ट हो, रेगुलेटिंग एक्ट हो, इन सब से संबंधित जितने भी वीडियो आज तक बनाए हैं, आशा करता हूँ साथियों उनकी पीडीएफ आप तक पहुँच गई होगी। नहीं पहुंची है पीडीएफ तो आप पीडीएफ जरूर डाउनलोड करके रिवीजन जरूर करते रहिए। तो चलिए साथियों आज के इस महत्वपूर्ण टॉपिक को हम शुरू करते हैं जो कि हमारा एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो 1833 का जो चार्टर एक्ट है ये क्या है, इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं और कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान देख लेते हैं जो कि एग्जाम की दृष्टि से हमारे लिए महत्वपूर्ण साबित होंगे। तो सबसे पहले साथियों आप देखिए यहाँ पर अंग्रेजों को बिना अनुमति के, यानी कोई अनुमति की जरूरत नहीं है अंग्रेजों को, और वो क्या कर सकते हैं, भारत में आ सकते हैं। कंपनी का जो एकाधिकार था वो आपको मैंने बता दिया, इससे पहले समाप्त हो चुका है। अब कब हुआ और आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि कौन से अधिनियम के तहत कंपनी का एकाधिकार पूर्णतः समाप्त हो गया, कौन से के तहत हुआ था? क्योंकि साथियों कंपनी का एकाधिकार एकदम समाप्त नहीं हुआ था। कंपनी को चाय और चाइना के साथ में व्यापार करने की अनुमति दी गई थी, तो वो कब समाप्त की गई थी? उसी एक्ट को मानेंगे हम कि पूर्णतः कंपनी का एकाधिकार समाप्त हो गया है। उसके बाद साथियों यहाँ पर रहने और भूमि को खरीदने की भी अनुमति दे दी, यानी जो अंग्रेज यहाँ पर आएंगे, एक तो बगैर अनुमति के वो भारत में आ सकते हैं, नंबर एक बात। दूसरी बात, यहाँ पर वो भूमि खरीद भी सकते हैं और उसमें रहने की अनुमति भी दे दी। अब जैसे साथियों आपको मैं बताना चाहता हूं कि भारत में अभी भी बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जिनको विशेष राज्य का दर्जा है और उसी विशेष राज्य के दर्जे के कारण भारत के अन्य राज्य का कोई भी व्यक्ति, चाहे वो कितना भी धनवान क्यों न हो, वहां पर जाकर जमीन नहीं खरीद सकता और वहां पर स्थायी रूप से निवासी बनकर नहीं रह सकता। ऐसा आज भी भारतीय संविधान में प्रावधान किया गया है। कौन-कौन से राज्य ऐसे हैं जहां पर आप भूमि नहीं खरीद सकते, कौन-कौन से केंद्र शासित प्रदेश है जहां पर आप घूमने के लिए भी नहीं जा सकते, वो पूरी जानकारी आपको इसी वीडियो श्रृंखला के अंतर्गत मिलने वाली है। सबसे पहले साथियों अब हम यहाँ पर देखते हैं तो यहाँ पर है कि भारत में दास प्रथा जो थी उसको गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। अब साथियों भारत में सबसे पहले दास प्रथा को गैर कानूनी घोषित कब किया गया? अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि दास प्रथा से संबंधित भी क्वेश्चन समय समय पर एग्जाम में पूछे जाते हैं। उसके बाद में साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि गवर्नर जनरल को निर्देश दिया गया कि वह भारत में दास प्रथा को समाप्त करने के लिए आवश्यक कदम उठाएं। ये किसने दिया था साथियों निर्देश? ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश संसद ने दिया था। और किसको दिया? गवर्नर जनरल को। तो उस समय गवर्नर जनरल कौन थे ये आप कमेंट करके मुझे जरूर बताइए, क्योंकि इससे पहले मैं आपको बता चुका हूं कि वहां पर गवर्नर जनरल कौन था इंडिया में, और भारत सचिव का भी पद किस एक्ट और किस अधिनियम के द्वारा बनाया गया था। साथियों अगर आपको याद है और रिवीजन अगर आपने किया है तो उसका भी आप जवाब कमेंट करके जरूर दें। अब साथियों उसके बाद में हम यहाँ पर देखते हैं चाय का व्यापार तथा चीन के साथ व्यापार करने से संबंधी जो कंपनी का अधिकार था उस अधिकार को यहाँ पर समाप्त कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पर यहाँ तक क्या था कंपनी को यहाँ पर चाय और चीन के साथ में जो व्यापार करने का एकाधिकार था वो भी इस अधिनियम के आते ही समाप्त हो जाता है। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे भारत में सरकार का वित्तीय तथा प्रशासनिक रूप से जो केंद्रीकरण है, विकेंद्रीकरण हो चुका था पहले, लेकिन उसे क्या है, केंद्रीकरण करने का प्रयास किया गया। अब साथियों उसके बाद आप देखेंगे गवर्नर जनरल की जो परिषद है उस परिषद में कानूनी सदस्य की नियुक्ति की गई, यानी कानूनी सदस्य की नियुक्ति किस अधिनियम में की गई थी। अगर इस टाइप से आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है तो आपको आना चाहिए। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इस अधिनियम में एक बात बिल्कुल साफ कर दी गई। इस अधिनियम ने क्या की वो देखते हैं साथियों, कंपनी के जो प्रदेशों में निवास करने वाले किसी भी भारतीय को केवल धर्म, वंश, रंग या जन्म स्थान आदि के आधार पर कंपनी में नियुक्ति जो होती थी उस नियुक्त करने पर क्या है, किसी पद से या जिसके वह योग्य है उससे वंचित नहीं किया जाएगा। यानी यहाँ पर क्या है, एक अधिकार भारतीयों के लिए मिल गया। क्या मिला कि उन्होंने बोला भाई आप भारतीयों को धर्म के आधार पर, वंश के आधार पर या रंग के आधार पर और जन्म स्थान के आधार पर आप कोई भेदभाव नहीं करोगे और कंपनी में जो नियुक्ति है चाहे वो किसी भी पद पर हो, वह जिसके वह योग्य है, अब जो जिसके योग्य होगा उस पद पर उसको नियुक्ति मिले, वंचित नहीं किया जाएगा, ऐसा प्रावधान इस अधिनियम के द्वारा किया गया था। तो अब साथियों यहाँ पर हम देख लेते हैं बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल हो गया तथा लॉर्ड विलियम बेंटिंक प्रथम भारत का जो गवर्नर जनरल बना था, ये थे महोदय। तो इनके बारे में भी एग्जाम में जो एग्जाम होते हैं तो सब में क्वेश्चन पूछने का अलग-अलग लेवल होता है। अब अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो तो वहां पर क्वेश्चन अलग टाइप से आएंगे, बुक यही रहेगी सेम जो मैं आपको बता रहा हूँ। एम लक्ष्मीकांत वो भी पढ़ते हैं और एम लक्ष्मीकांत मैं आपको भी पढ़ा रहा हूँ। NCERT कक्षा छः से लेकर बारह तक मैं भी आपको पढ़ा रहा हूँ और वो जो आईएएस आईपीएस की तैयारी करते हैं वो भी पढ़ते हैं, लेकिन फर्क सिर्फ इतना होता है उनके क्वेश्चन है, उन क्वेश्चन की भाषा शैली और क्वेश्चन का पूछने का जो तरीका है वो अलग हो जाता है। बाकी जो वनडे एग्जाम है उसमें सीधा पूछ लेंगे कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। लेकिन साथियों इसमें अगर पूछा जाए कि ये किस अधिनियम के द्वारा बनाया गया, इस तरीके से क्या है किसी भी क्वेश्चन को जटिल बनाया जा सकता है। उसके बाद में साथियों अब हम जो जानकारी लेते हैं वो है मद्रास और मुंबई की जो कानून है उस कानून को बनाने की शक्ति को समाप्त करके गवर्नर जनरल और उसकी परिषद को ही भारत के लिए कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया। अब साथियों यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मद्रास और मुंबई जो प्रेसिडेंसी थी उनको क्या है शक्ति का जैसे ही विकेंद्रीकरण हुआ भारत में तो उनको भी अलग अलग शक्तियां दे दी, भाई आप अपने कानून बना लो। लेकिन साथियों यहाँ पर क्या है उनकी शक्तियों को समाप्त कर दिया गया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर गवर्नर जनरल बन गया जो कि बंगाल का नहीं है, पूरे भारत का है, और उसकी परिषद बना दी। अब उस परिषद को अधिकार दिया गया कि वह भारत में अपने हिसाब से कानून बना सकते हैं। तो ये साथियों एक महत्वपूर्ण जानकारी थी। अब अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। अब साथियों सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जितने भी चार्टर एक्ट आए थे भारत में, उस श्रृंखला का ये अठारह सौ तिरपन का अंतिम चार्टर एक्ट था। क्यों था वो मैं आने वाले समय में जो वीडियो श्रृंखला हमारी आगे वाली आएगी उनमें मिलेगा आपको। तो वो साथियों आप इसीलिए आगे वाली वीडियो श्रृंखला को भी कंटिन्यू देखते रहिएगा। जब जब वीडियो अपलोड होते हैं पीडीएफ रिवीजन के लिए मिलती रहेगी आपको, तो वो सब आपको समय समय पर अपने हिसाब से इस्तेमाल कीजिए आप अपने एग्जाम के और सिलेबस के अकॉर्डिंग। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे इसके कुछ प्रमुख जो प्रावधान है उनको हम देख लेते हैं। प्रमुख प्रावधान जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। बंगाल के पृथक लेफ्टिनेंट गवर्नर की नियुक्ति की गई। अब यहाँ पर बंगाल का अलग से क्या है लेफ्टिनेंट गवर्नर जनरल की क्या है नियुक्ति की गई। कौन? जो भारत का गवर्नर जनरल है उसके सापेक्ष बंगाल में भी क्या है अलग से इस तरह का प्रावधान कर दिया जाता है। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कंपनी को भारतीय प्रदेशों को जब तक संसद चाहे तब तक के लिए अपने अधीन रखने की अनुमति दी गई, यानी कार्यकाल बढ़ाया नहीं। और इसका मतलब है कि कंपनी कभी भी खत्म हो सकती थी, यानी ये जो कंपनी का शासन था उसको अगर चाहे तो ब्रिटिश संसद किसी भी समय उसको समाप्त कर सकती थी। इस प्रकार का यहाँ पर प्रावधान किया गया। तो ये साथियों इससे संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी थी। अब है कंपनी के जो कर्मचारी थे उन कर्मचारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगी परीक्षा की व्यवस्था की गई। अब साथियों हुआ क्या, जो कंपनी के कर्मचारी थे उसमें से कुछ भ्रष्ट कर्मचारी आ गए जिन्होंने क्या किया, लालच करके कंपनी को घाटे में धकेल दिया, और कुछ अयोग्य कर्मचारी आ गए और जो अयोग्य कर्मचारी थे उन्होंने क्या किया, धीरे धीरे भ्रष्टाचार करना शुरू कर दिया। इसलिए संसद ने ये सोचा कि यहाँ पर हम क्या करें, एक प्रतियोगी परीक्षा का आयोजन किया जाए ताकि कंपनी में जो भी कर्मचारी है वो कर्मचारी वही आए जो उसकी योग्यता रखता हो। तो ये साथियों इससे संबंधित एक महत्वपूर्ण जानकारी है। उसके बाद साथियों हम यहाँ पर देखते हैं कि निदेशक मंडल में सदस्यों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई। ये जो निदेशक मंडल था उस मंडल की सदस्य संख्या है उसको धीरे से यहाँ पर क्या कर दिया साथियों, घटा दिया गया है तथा इनमें से छह सदस्यों की नियुक्ति करने का अधिकार ब्रिटिश राजा को दिया गया। अब ब्रिटिश राजा को दे दिया गया तो ब्रिटिश का जो सम्राट था वो क्या करता, अपने अपने जो विश्वासी लोग थे उनको इस निदेशक मंडल में डाल देता था और वो क्या करते, यहाँ की पूरी रामलीला पूरी कहानी वहां जाकर बता देते कि भाई यहाँ पर ये चल रहा है कंपनी के अधीन या कंपनी के अंदर। तो वो जानकारी थी साथियों। तो निदेशक मंडल के सदस्यों के लिए योग्यता निर्धारित कर दी गई। अब साथियों ये जो प्रतियोगी परीक्षा है उससे पहले भी उन्होंने क्या किया, एक योग्यता निर्धारित कर दी गई कि इतनी योग्यता आपकी होनी चाहिए। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कार्यकारिणी जो परिषद है उसके लिए क्या है साथियों, कानून सदस्य को परिषद का पूर्ण सदस्य बना दिया गया। अब साथियों यहाँ पर ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम उठाया था उन्होंने। जो परिषद का सदस्य नहीं था कानून सदस्य, उसको क्या है पूर्ण रूप से सदस्य बना दिया जाता है यहाँ पर। तो आशा करता हूँ साथियों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर साथियों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो अपने दूसरे भाई बहन तक जो किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में एक नए जोश नई उम्मीद के साथ। तब तक आप रिवीजन करते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।